जय हिंद दोस्तों, TA Army Bharti को लेकर आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। आप सभी को बता दें, Territorial Army के तरफ से एक नई भर्ती आपका रिलीज किया गया है। टोटल 108 पोस्ट पर आपका ये नई भर्ती आया है। तो आज की इस वीडियो में जानेंगे जो आपका TA Army के तरफ से ये वैकेंसी रिलीज किए गए हैं, इस भर्ती के अंतर्गत कौन-कौन से स्टूडेंट जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यानी कि रैली में जो है भाग ले सकते हैं। और सबसे पहले जो आपका इस रैली को लेकर नोटिफिकेशन आया है, इसमें सबसे पहले आपका फिजिकल होने वाला है। फिजिकल और मेडिकल जो है आपका साथ में कंडक्ट कराया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, इस भर्ती को लेकर अपडेट जो है यहाँ पे चलिए सबसे पहले आप सभी को बता देते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये अपडेट जो है यहाँ पे आप सभी देखेंगे, ये हिंदुस्तान का न्यूज़पेपर है। आप सभी को पता होगा हिंदुस्तान न्यूज़पेपर के बारे में, जो कि काफ़ी ऑथेंटिक जो जानकारी है वो देता है। यहाँ पे ये काफ़ी ट्रस्टेड जो है ये न्यूज़पेपर है। तो इसमें दोस्तों यहाँ पर देखेंगे आज के डेट में, आप सभी को डेट भी सबसे पहले यहाँ पे दिखा देते हैं। आज के डेट में आप सभी देख सकते हैं आज आपका 26 अगस्त हो गया और आठ बज के बयालीस मिनट में जो है इस अपडेट को जो है यहाँ पे हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में जो है प्रकाशित किया गया है। और ये जो आपका भर्ती है आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं प्रादेशिक सेना के तरफ से है। प्रादेशिक सेना का मतलब आप सभी को पता होगा कि Territorial Army होता है, यानी कि TA Army होता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे प्रादेशिक सेना में 108 पदों पर निकली भर्ती, सिपाही जनरल ड्यूटी की 106 वैकेंसी, इसमें जीडी की 106 वैकेंसी है और दो पोस्ट जो है अलग के लिए है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे बताया गया है एक सौ सैंतीस प्रादेशिक सेना यानी कि एक सौ सैंतीस इन्फेंट्री बटालियन के अंतर्गत जो है यहाँ पे, सॉरी एक सौ सैंतीस नहीं है, 127 आपका दिया गया है। 127 जो आपका इन्फेंट्री बटालियन है उसके अंतर्गत आपका ये भर्ती आया है। और इसमें आप सभी देखेंगे गढ़वाल राइफल्स में 9 अक्टूबर से 12 अक्टूबर तक भर्ती की जाएगी। और ये भर्ती आप सभी को बता दें भूतपूर्व सैनिक और राज्य वन विभाग के भूतपूर्व महिला कर्मचारी भी हिस्सा ले सकेंगे। तो चलिए यहाँ पे बात करते हैं कि जो आपका 9 अक्टूबर से लेकर 12 अक्टूबर तक आपका भर्ती होने वाला है 127 इन्फेंट्री बटालियन के अंतर्गत, उसमें कौन-कौन से स्टूडेंट जो है भाग ले सकेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे बताया गया है 127 प्रादेशिक सेना Territorial Army पर्यावरण बल गढ़वाल राइफल्स में 9 अक्टूबर से 12 अक्टूबर तक भर्ती की जाएगी, यानी कि 9 अक्टूबर से आपका भर्ती शुरू होगा और 12 अक्टूबर तक चलेगा। भूतपूर्व सैनिक, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय और राज्य वन विभाग के भूतपूर्व महिला कर्मचारी भी हिस्सा ले सकेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी को बता दें ये जो आपका भर्ती है ये जो है भूतपूर्व जो सैनिक है, यानी कि जो रिटायर्ड सैनिक हो चुके हैं वैसे कैंडिडेट के लिए है। इसके अलावा पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय और राज्य वन विभाग के भूतपूर्व जो महिला कर्मचारी है वैसे कैंडिडेट जो है इसमें भाग ले सकेंगे। यानी कि यहाँ पे देखा जाए तो ये जो 127 इन्फेंट्री बटालियन के अंतर्गत आपका भर्ती आया है, इस भर्ती के अंतर्गत जो है फ्रेशर जो कैंडिडेट है वैसे कैंडिडेट जो है भाग नहीं ले सकते हैं। तो आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, इसके पहले भी काफ़ी सारे जो भर्ती है भूतपूर्व जो सैनिक है उनके लिए रिलीज ऑलरेडी किया जा चुका है, लेकिन जो फ्रेशर कैंडिडेट है वैसे कैंडिडेट के लिए यहाँ पे भर्ती नहीं आ रहा है। और ये भी भर्ती आपका एक सर्विसमैन के लिए ही यहाँ पे रिलीज किया गया है। और इसमें आप सभी देखेंगे बताया गया है, कर्नल रोहित श्रीवास्तव ने बताया कि योग्य अभ्यर्थी सभी दस्तावेजों के साथ 9 अक्टूबर को सुबह 6 बजे शारीरिक मापदंड और मेडिकल परीक्षण के लिए देहरादून में आपका ये भर्ती होने वाला है। देहरादून स्थित प्रादेशिक सेना कार्यालय पहुंचे, यानी कि देहरादून में जो Territorial Army का कार्यालय है वहां पे बोला गया है आने के लिए। सिपाही जनरल ड्यूटी के 106 पद और इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे रसोईया और सिपाही बढ़ई के एक एक पद है। तो यहाँ पे टोटल 108 आपका वैकेंसी हो गया। इसके अलावा दोस्तों नीचे की तरफ देखेंगे, इसमें बताया गया है भूतपूर्व सैनिक जो पेंशन पा रहे हैं इस भर्ती में शामिल होने के लिए रिटायरमेंट पाँच साल से ज़्यादा नहीं हो। और यहाँ यानी कि यहाँ पे ये भी बताया गया है कि जो एक सर्विसमैन आर्मी के कैंडिडेट है उसका रिटायरमेंट जो है पाँच साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जवान की नौकरी की अधिकतम आयु पचास वर्ष निर्धारित की गई है, यानी कि पचास वर्ष के बाद उन्हें जो है Territorial Army से रिटायरमेंट कर दिया जाएगा। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय और राज्य वन विभाग की वही भूतपूर्व महिला कर्मचारी शामिल हो सकती है जिन्होंने 20 साल की नौकरी पूरी की हो। तो यहाँ पे अगर देखा जाए क्लियर तो ये जो आपका भर्ती है 108 पोस्ट पर, ये जो आपका भर्ती यहाँ पे रिलीज किया गया है, जो प्रीवियस यानी कि जो भूतपूर्व सैनिक है यानी कि जो एक सर्विसमैन कैंडिडेट है उनके लिए आपका ये भर्ती रिलीज किया गया है। तो दोस्तों अब आप में से सभी स्टूडेंट का यही सवाल होगा कि केवल जो है यहाँ पे एक सर्विसमैन के लिए ही भर्ती आ रहा है, क्योंकि इसके पहले भी काफ़ी सारे प्रादेशिक सेना यानी कि TA Army की तरफ से भर्ती आए हैं जो कि एक सर्विसमैन के लिए आपका रिलीज किया गया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो फ्रेशर कैंडिडेट है यानी कि जो फ्रेशर कैंडिडेट है उसके लिए भर्ती कब आएगा, क्योंकि सभी स्टूडेंट जो है TA Army भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। आप सभी को पता है इसका लास्ट जो वैकेंसी है वह 2019 में आपका रिलीज किया गया था और उसके बाद अभी तक कोई भी वैकेंसी जो है TA Army के तरफ से ऑफिसर पोस्ट को छोड़कर बाकी जो जीडी क्लर्क और टेक्निकल की भर्ती होता है वो भर्ती जो है अभी तक आपका रिलीज नहीं हुआ है 2019 के बाद, और काफ़ी स्टूडेंट इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे TA Army तो भर्ती कंडक्ट करा रहा है, लेकिन फ्रेशर कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कंडक्ट नहीं हो रहा है। तो ये भर्ती फ्रेशर कैंडिडेट के लिए आखिर अब कब आएगा, तो देखिए दोस्तों इसके बारे में तो कन्फर्म कोई भी डेट अभी आपको नहीं बता सकते हैं, क्योंकि अभी कोई भी ऑफिशियली जानकारी यहाँ पे नहीं मिला है कि कब तक आ सकता है। लेकिन संभावना है कि यहाँ पे जिस तरह से TA Army Bharti अभी कंडक्ट लगातार एक सर्विसमैन के लिए करा रहा है, इससे देखने में लग रहा है कि आपके लिए भी भर्ती बहुत जल्द रिलीज किया जाएगा। लेकिन कब तक आएगा ये कन्फर्म डेट जो है अभी कोई भी ऑफिशियली नहीं है। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और TA Army की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको TA Army से संबंधित जो भी छोटी बड़ी अपडेट है सभी आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।